हेलो एवरीवन, आप लोग कैसे हो? आप लोग अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। तो आज देखिए कितनी अच्छी सब्जी बनी है। और ये क्या सब्जी है? आलू और काले चने की सब्जी है। तो आप लोग देख सकते हैं कितनी एकदम होटल फेल सब्जी है। और एक बार इस तरह से बनाकर आप लोग देखिए, बहुत ही टेस्टी लगेगी। इसमें आप पूड़ी चावल किसी चीज़ के साथ खा सकते हैं, आपको खाने में बहुत ही स्पाइसी लगेगी। और आप लोग देख सकते हैं कि ये घर का सामान से बना हुआ है। kala chana तो हर कोई के घर पे होता है। तो यहाँ पे बहुत ही यम्मी बनी है और आप लोग एक बार ज़रूर बना के देखिएगा और कमेंट में बताइएगा। <clears throat> तो यहाँ पे बनाने के लिए देखिए यहाँ पे कुकर चढ़ाई हूँ, मैं कुकर में आज बनाऊँगी। तो यहाँ पे प्याज है, आलू कट की हूँ और यहाँ पे चना है। तो चना आलू बनाने के लिए मैं दो प्याज बड़ा कट कर की हूँ, तो इसमें प्याज डालिएगा तभी अच्छा आएगा। तो यहाँ पे देखिए दो मिर्ची है, हींग है और तेज़पत्ता है, जीरा है, थोड़ी सी मैं सरसों डालूँगी। अब मैं यहाँ पे तेल डाल रही हूँ। तो यहाँ पे मेरा छौंक भी लग गया है। तो यहाँ पे प्याज डाल दिए हैं और प्याज को ब्राउन होने तक मैं तलूँगी। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि प्याज मैं तल रही हूँ और मैं कुकर में बना रही हूँ, कढ़ाई में नहीं बना रही हूँ, क्योंकि चना कुकर में अच्छे से पक जाती है, इसलिए मैं कुकर में बना रही हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं मेरा प्याज ब्राउन हो गया है तो मैं आलू ऐड कर रही हूँ। मैं दो आलू कट की हूँ और थोड़ी सी पचास ग्राम के लगभग चना है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। इसमें एक बात के ध्यान रखिएगा, गाइस, टमाटर कट करके नहीं डालिएगा, टमाटर पीस के डालिएगा, बहुत ही स्पाइसी बनेगी। और यहाँ पे मैं नमक ऐड कर रही हूँ। अब मैं इसमें मसाला ऐड करूँगी। तो आप लोग देख सकते हैं बहुत ही जल्दी और बहुत ही आराम वाला सब्जी है और खाने में भी बहुत टेस्टी है। पूड़ी के साथ खाइएगा तो गाइस आपको रोज़ लगेगा कि मैं खाऊं ही खाऊं पूड़ी बनाकर। और पूड़ी के साथ ये सब्जी बहुत ही मज़ा आता है खाने में। तो aloo chana की सब्जी और पूड़ी खाइए तो सुबह सुबह के नाश्ता जो होटल में लोग खाते उस टाइप का लगता है। तो मुझे जब भी बाहर का खाना याद आता है तो मैं aloo chana की सब्जी और पूड़ी बनाती हूँ, तो बहुत ही मुझे लगता है मैं होटल में बैठ के खा रही हूँ, इसलिए मैं बनाती हूँ। तो देखिए यहाँ पे हल्दी पाउडर एक टीस्पून हल्दी पाउडर, दो टीस्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून जीरा पाउडर और एक टीस्पून मैं लाल मिर्ची पाउडर डाली हूँ और कश्मीरी मिर्च देख रहे हैं डाल रही हूँ क्योंकि इससे कलर बहुत अच्छी आती है और ये ज़्यादा तीखा नहीं होता है। तो इसे बस मसाला अच्छे से भुंजा जाना चाहिए। और मैं यहाँ पे अब ऐड करूँगी जो मैं टमाटर और ये प्याज पीस के रखी थी, वो भी मैं ऐड करूँगी। तो देखिए यहाँ पे थोड़ी सी मैं जीरा पाउडर ऐड, ये लहसुन पाउडर ऐड कर रही हूँ। ये लहसुन का पाउडर है तो मैं यहाँ पे लहसुन पाउडर ऐड कर रही हूँ। आप लोग देख सकते हैं कितनी अच्छी सब्ज़ी बनने वाली है। और आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि सब्ज़ी आप लोग को कैसी लगी। अब मैं इसमें देखिए, बिना टमाटर के मैं ये सब्ज़ी बना रही हूँ और आप लोग कमेंट में बताना नहीं भूलिएगा कि बिना टमाटर की सब्ज़ी इतनी स्पाइसी कैसे बनी है। तो यहाँ पे देखिए, मैं ज़्यादा मसाला भी इसमें नहीं ऐड की हूँ। आप लोग देख सकते हैं कि मैं ज़्यादा मसाला ऐड नहीं की हूँ। तो इसे सीटी लगाना है पाँच से छः सीटी। तो यहाँ पे मेरा पाँच से छः सीटी हो गई है और ये कुकर का गैस भी निकल गया। तो आप लोग देख सकते हैं कि कितनी स्पाइसी सब्ज़ी बनी है। तो एक बार इस तरह से अगर घर पे टमाटर ना भी हो और आलू और काले चने की सब्ज़ी खाना हो तो आप बनाइएगा। तो इस तरह से बनाकर देखिएगा और कमेंट में बताइएगा कि सच में आप लोग का सब्ज़ी मेरे तरह से बनाएँ तो अच्छा लगा कि नहीं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि कितनी स्पाइसी बनी है और कमेंट में बताना नहीं भूलिएगा। और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सब्सक्राइब कीजिएगा तो आपके पास अपने आप वीडियो पहुँच जाएगी। और गाइस यहाँ पे देखिए ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो यहाँ पे मैं लहसुन प्याज डाली हूँ पर टमाटर मैं नहीं डाली हूँ। आप लोग देख सकते हैं कितनी अच्छी बनी है।